Hello everyone, welcome to my channel Trickinfo. तो आज एक और न्यू वीडियो लेकर आया हूँ मैं आपके लिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको playlist कैसे क्रिएट करनी है और playlist बनाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और आप अपने चैनल पे views kaise bada सकते हैं और playlist का क्या-क्या बेनिफिट हो सकता है। तो चलिए वीडियो फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये मेरे वाई टी स्टूडियो का, अ, playlist है और इसमें, अ, मैंने अपनी जितनी भी वीडियो हैं उनको उनके कंटेंट के हिसाब से मैंने playlist में ऐड ऑन कर दिया है। ठीक है, तो मैं पहले आपको playlist बना के दिखा देता हूँ आपको playlist कैसे बनानी है। जैसे मान लीजिए, अ, मैंने अपना नॉर्मली यूट्यूब खोल लिया है और आप नीचे की तरफ देख सकते हैं, अ, राइट, राइट कॉर्नर पे लाइब्रेरी का ऑप्शन है। तो मैं लाइब्रेरी पे करूँगा क्लिक और मेरे सामने ऐसी लिस्ट आ जाएगी। ये नीचे की तरफ मैंने, अ, playlist बना रखी है, बट मेरे को आपको एक playlist बनाकर दिखानी है। जैसे लिख रहा है प्लस न्यू playlist, मैं इस पर क्लिक करूँगा। सबसे पहले मेरे को टाइटल लिखना है यहाँ पे। जैसे मैं मान लीजिए अनबॉक्सिंग की बना रहा हूँ, या ऑनलाइन अर्निंग हो गई, या यूट्यूब से रिलेटेड, अ, कोई ट्रिक बतानी है मुझे, या कोई प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन देना है, तो किसी भी तरीके से आप जो भी आपका कंटेंट है आप उसके नाम के हिसाब से यहाँ पे playlist बना सकते हैं। तो जैसे मैंने अनबॉक्सिंग की बनाई है और यहाँ प्राइवेट, अ, प्राइवेट को आप पब्लिक कर दीजिए, जिससे जो भी आपका SUBSCRIBE, जिसने भी आपके चैनल को SUBSCRIBE कर रखा है उसको ये playlist में शो हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ सिंपली मुझे क्रिएट पे करना है क्लिक, और ये मेरी अनबॉक्सिंग की आप देख सकते हैं। अ, यहाँ पे जो playlist में ये ऐड ऑन हो चुका है। डिस्क्रिप्शन में भी आप कुछ भी लिख सकते हैं कि ये जो मेरा टाइटल है मैंने क्यों रखा है और इस playlist में आपको क्या-क्या चीज़ मिल सकती है। पब्लिकली मैंने कर दिया है, मैं आपको बैक करके दिखा देता हूँ एक बार। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं अनबॉक्सिंग लिखा आ गया इसके अंदर, और मेरी जो playlist है पूरी अनबॉक्सिंग, देखिए मैंने एक वीडियो ऐड कर दी आगे इसके अंदर। नीचे मोबाइल अनबॉक्सिंग है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। जैसे मैं जितने भी, अ, मोबाइल की अनबॉक्सिंग करता हूँ वो इस playlist में आपको मिल जाएंगे। गैजेट की इन्फॉर्मेशन है और यूट्यूब और Facebook की ट्रिक्स हैं इसके अंदर, अ, इनसे रिलेटेड जो भी क्वेरीज होती हैं वो है। और जितनी भी मेरी शॉर्ट वीडियो हैं वो मैं हैश शॉर्ट वाली, अ, इसमें playlist में ऐड ऑन कर देता हूँ। और ऑनलाइन अर्निंग, और ये आपका ऑनलाइन अर्निंग, इसमें ऑनलाइन कैसे अर्निंग कर सकते हैं इनके बारे में इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसके बाद है नॉलेज, इसमें नॉलेज में मैं आपको भी दिखा देता हूँ। इन जैसे आप देख सकते हैं इस तरह की नॉलेज है। और फिर है आपका credit card to bank transfer, यानी कि क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड इसमें आप क्वेरी, अ, की वीडियो आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। ठीक है, तो इसी तरीके से, अ, जैसे मान लीजिए कोई मेरा सब्सक्राइबर है और उसने मेरा चैनल SUBSCRIBE कर रखा है और उसको ऑनलाइन अर्निंग करनी है, तो वो क्या करेगा, मेरा चैनल खोलेगा और इसमें मेरी playlist चेक, चेक करेगा और यहाँ पे वो देख सकेगा कि, अ, मैंने ऑलरेडी playlist में अपना इतनी सारी वीडियो ऐड ऑन कर रखी है ऑनलाइन अर्निंग वाले उसमें फोल्डर में। ठीक है, तो वो एक ही बार में मेरी सारी वीडियो एक साथ ऑन करके चेक कर सकता है, उसको जो अच्छी लगती है, अ, वो उसको, अ, फॉलो कर सकता है। और इसी तरीके से अगर किसी को क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड कोई क्वारी है या आजकल क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालने में परसेंटेज ज़्यादा लगती है या कम लगती है या लगती है, वो हमें फ्री करना है, तो उससे रिलेटेड अगर किसी को चाहिए तो वो मेरी सारी वीडियो एक साथ इसमें देख सकता है। Playlist का ये बेनिफिट होता है कि हाँ भाई किसी को एक ही वीडियो देखनी है, बट आप क्या अगर playlist आपने बना रखी है तो उसके थ्रू वो काफ़ी सारी वीडियो आपके एक साथ देख सकता है। तो इससे क्या होता है, एक तो आपके views बढ़ते हैं और ज़्यादा अर्निंग आपको हो जाती है। तो मेरा तो यही आपको बताना था कि आपको जो भी नए वीडियो यूट्यूब के क्रिएटर हैं उन लोगों को ना playlist ज़रूर बनानी चाहिए और playlist बनाने के बाद जो उनकी वीडियो जिस कंटेंट की है उसके हिसाब से उन्हें ऐड ऑन कर लीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा भाई, आपके एक तो, तो ये वाली जो इन्फॉर्मेशन है काफ़ी लोगों को पहले से ही पता है, लेकिन जो नए यूट्यूबर हैं उन लोगों के लिए मैं बता देता हूँ, वो लोग देख सकते हैं ये मेरी playlist है और मैंने किस तरीके से बना रखी है। जैसे मोबाइल अनबॉक्सिंग की अलग है, गैजेट की अलग है, शॉर्ट अलग है, ऑनलाइन अर्निंग अलग है, नॉलेज की अलग है, क्रेडिट कार्ड वाली अलग है और यू यूट्यूब और Facebook से रिलेटेड या व्हाट्सअप से रिलेटेड जो भी क्वेरी है आ, मैंने सबकी अलग अलग playlist बना रखी है, ठीक है। तो इस ट्रिक को फॉलो करिए, ठीक है। जितने भी न्यू यूट्यूबर हैं उन लोगों को इसका बेनिफिट ज़रूर मिलेगा, क्योंकि मैंने भी यही ट्रिक अपनाई थी। इससे क्या होता है, जितने भी हमारे फॉलोवर्स होते हैं, हमारी ऑडियंस होती है, एक तो उन लोगों का जो रिएक्शन होता है वो अच्छा होता है, उन लोगों को भी अच्छा अच्छा लगता है कि भाई मुझे जो मेरा कंटेंट था हमें सारी क्वेरी एक ही हमारी playlist में हमें मिल गई, ठीक है ना। उससे क्या होता है, ऑडियंस रिएक्शन अच्छा मिलता है और उस वो लोग हमारी वीडियो को शेयर भी करते हैं और हमारी playlist को भी शेयर कर लेते हैं। प्लस मान लीजिए आपको किसी पर्सन को कोई इन्फॉर्मेशन देनी है तो उससे रिलेटेड जितने भी आपकी वीडियो हैं आप पूरी playlist को उठा के शेयर कर दीजिए। उससे क्या होगा, वो एक ही बार में आपकी पूरी playlist को प्ले ऑन कर सकता है। Playlist बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं है। आज की डेट में सबसे आसान काम playlist बनाना ही है, ठीक है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए जितने भी नए यूट्यूबर हैं, नए मेरे भाई हैं, वो लोग फटाफट playlist बनाएं और अपनी वीडियो को playlist में ऐड ऑन करें और अभी अपने सभी सब फ्रेंड्स को उन्हें शेयर करिए, जिससे क्या होगा आपके views ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर ज़्यादा आएंगे और आपका चैनल जल्दी से मोनेटाइज हो जाएगा। तो thanks for watching this video and subscribe this channel and play comment box में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी।